ॐ गण गणपतये नमः। श्री गुरुदेव दत्त। नमस्कार मित्रों, Prophet666 चैनल में आपका स्वागत है। कैसे हो आप? आशा करती हूँ कि आप जरूर कुशल मंगल होंगे।
आज इस वीडियो में मैं आपको भगवान शिव जी के एक अत्यंत महत्वपूर्ण मनोकामना पूर्ति करने वाले और सर्व संकट नष्ट करने वाले छोटे से लेकिन महाशक्तिशाली मंत्र के बारे में बताने जा रही हूँ। यह मंत्र कठिन से कठिन मन में बसी मनोकामनाओं और इच्छाओं की पूर्ति कर सकता है और सर्व संकट, परेशानियों और खतरों को नष्ट कर देता है। यह एक मोक्ष देने वाला और इंद्रियों के माया जाल से मुक्ति देने वाला मंत्र भी है, जिसके बोलने से शिव भक्त सर्व जीवों को अनुकूल बना सकता है। इसीलिए यह शिव जी का एक बहुत ही महत्वपूर्ण मंत्र है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आ जाएगा तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलिए और तुरंत नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें। यह मंत्र शिव अष्टोत्तर शतनाम स्तोत्र में वर्णित भगवान शिव जी के नाम क्रमांक 92 पशुपति इस नाम पर आधारित है। पशुपतिनाथ यह शिव जी का एक अत्यंत महत्वपूर्ण नाम है और पशुपतिनाथ इस नाम से शिव जी की भक्ति भाव से पूजा अर्चा की जाती है और पशुपतिनाथ के कई प्रसिद्ध मंदिर भारत और नेपाल में स्थित है। शिवजी के पशुपतिनाथ इस रूप की पूजा अत्यंत फलदायी और असरदार होती है और उनके इस रूप को संबोधित करने वाले कई स्तोत्र, मंत्र और प्रार्थना है। लेकिन यह लंबी होने के कारण आम लोगों को तुरंत पशुपतिनाथ पर ध्यान लगाने में कठिनाई महसूस होती है। इसीलिए मैंने इस छोटे से महाशक्तिशाली नाम मंत्र की जानकारी इस वीडियो में दी है, जो सब कुछ संभव कर सकता है। इस मंत्र का जाप साधक किसी भी इच्छा या सर्व इच्छाओं की पूर्ति करने के लिए या किसी भी परेशानी या सर्व परेशानियों के लिए कर सकता है या मोक्ष और इंद्रियों के माया जाल से मुक्ति पाकर सर्व जीवों से एक रूप होने के लिए भी इस मंत्र का जाप किया जा सकता है।
यह एक अत्यंत कल्याणकारी और असरदार मंत्र है, इसीलिए शिवजी पर भक्ति रखकर साधक इस मंत्र का हर दिन उठते बैठते सोते जागते काम करते वक्त जितना चाहे उतना मानसिक या वाचिक जाप कर सकता है। या अगर उसकी इच्छा हो तो वह हर दिन सवेरे या रात को या दोनों समय इस मंत्र का पाँच से दस मिनट तक जाप कर सकता है। विशिष्ट पूजा करने की आवश्यकता नहीं है, केवल भगवान शिव जी पर अटूट भक्ति होना अनिवार्य है। अब मैं आपको पहले इस शिव मंत्र का अर्थ बताऊंगी और फिर उसके बाद मंत्र बताऊंगी। इस शिव मंत्र का अर्थ ऐसा होता है: सर्व पशुओं जीवों के स्वामी को मेरा नमन। अब मैं आपको मंत्र सुनाने जा रही हूँ, कृपया ध्यान से सुनिए। मंत्र इस प्रकार से है: ओम पशुपतये नमः। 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 अगर आपको हमारा चैनल पसंद आ गया हो तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलिए। प्रभु सबका कल्याण करेंगे।